Hi everyone, welcome to Current Crunch. तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा lecture number five of Indian constitution. तो जो आज मेरी चैनल को पहली बार विजिट कर रहा है, पहले मैं उनके लिए बता दूं, मेरी चैनल पे मैं कोर्सेज लेके आती हूँ। एक हमारा स्पेशलाइजेशन का कोर्स चल रहा है जो ऑलमोस्ट हमारा कवर होने वाला है, ठीक है। एंड हमारा दूसरा GK का कोर्स चल रहा है जिसमें हम करंटली डिस्कस कर रहे हैं indian constitution. तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, do like and do like share and subscribe to this channel and मुझे कमेंट से बताएं आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। कॉन्स्टिट्यूशन वाले पार्ट में हमारे चार लेक्चर्स कंप्लीट हो गए हैं और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा fundamental rights. In case you have any queries तो आप मुझे डायरेक्टली मेल कर सकते हैं current crunch four one one at Gmail dot com पे। एंड अगर आपको मेरे वीडियोस का पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आपको ज्वाइन करना होगा टेलीग्राम ग्रुप, जिसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। सारे पीडीएफ जो है स्पेशलाइजेशन रिलेटेड आपके, अ, टेस्ट सीरीज वगैरह, MCQs सारे मैं टेलीग्राम पे ही अपलोड करती हूँ। तो विदाउट मच डिले हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेक्चर। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं fundamental rights. तो इसका जो कंसेप्चुअल पार्ट है वो मैं बोर्ड पे ही पढ़ाती हूँ ऐसे, फिर जब मुझे लगेगा कि कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो लेके आती हूँ फैक्चुअल रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए, फैक्ट बेस्ड इन्फॉर्मेशन जो आपको पीपीटी फॉर्मेट में, अ, मिल जाएगा, ठीक है। तो fundamental rights क्या होता है, फंडामेंटल क्या होता है, कोई भी चीज़ जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो थ्रू fundamental rights गवर्नमेंट क्या करती है, जो चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है आपको वो दी गई हैं थ्रू द स्टेट, ठीक। अब इनको इसीलिए ये भी बोला जाता है कि क्लेम्स ऑफ एन इंडिविजुअल है against the state, claims of an individual against the state. तो जो fundamental rights हैं ये यूजुअली स्टेट के अगेंस्ट होते हैं और ना कि प्राइवेट इंडिविजुअल्स के। इसका क्या मतलब हुआ, देखो fundamental rights हम काफी आर्टिकल्स में पढ़ेंगे, इसमें एक फंडामेंटल राइट आपके मूवमेंट के रिलेटेड भी है कि आप मूव कर सकते हो फ्रीली। अब आपको फ्रीडम ऑफ मूवमेंट दिया गया है तो क्या आप सबको बोल सकते हो चलो हमें हम कहीं भी जा सकते हैं, तो चलो आज हम सारे शाहरुख खान के घर जाते हैं, ठीक है, हम मन्नत, उनके घर का नाम है, हम मन्नत जाएंगे, तो ऐसा हो सकता है? नहीं, आप यहाँ पे ये नहीं बोल सकते मेरा फंडामेंटल राइट है तो मैं जा सकता हूँ, क्योंकि फंडामेंटल राइट सिर्फ आपको स्टेट के अगेंस्ट है। स्टेट कोई पब्लिक इंस्टीट्यूशन, पब्लिक अथॉरिटी आपको नहीं रोक सकती है, ठीक है, कोई काम करने से on the basis of your caste, religion, race, gender, वो सारी चीजें हम देखेंगे, लेकिन मोस्टली स्टेट के ही अगेंस्ट होंगे एंड प्राइवेट इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट ही नहीं होते। तो ये कुछ बेसिक बातें फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड आपको पता होनी चाहिए। हम fundamental rights पढ़ेंगे, उसके बाद मैं आपको कुछ ट्रिक्स बताऊंगी याद रखने के लिए fundamental rights. तो मैं आपको ट्रिक्स पहले नहीं बताऊंगी, पहले हम सारा इसका जो कॉन्सेप्ट है वो कवर करेंगे, फिर हम वो ट्रिक से आपका थोड़ा रिमेम्बरेंस ईजी हो जाएगी। तो आर्टिकल 12 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन टू आर्टिकल 32 जो है वो एक्सक्लूसिवली आपके fundamental rights के बारे में है। फिर आर्टिकल 33 टू 35 ये भी फंडामेंटल रिलेटेड ही आपको बातें कुछ बताता है, कुछ एडिशंस हैं इसमें, ठीक है। अब जो ये fundamental rights हैं ये आते हैं कुछ पार्ट थर्ड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में, part third of indian constitution, ठीक है, ये बात आप याद रख लेना। अब ये समझ गए ये होता क्या है fundamental rights. वो राइट्स जो एक इंडिविजुअल के लिए एज अ सिटीजन कंट्री में रहना इंपॉर्टेंट है। आप ऐसा तो नहीं है ना कंट्री में रहोगे और आपको कोई राइट नहीं मिला हो, आपको कुछ मतलब कोई हक नहीं मिला हो यहाँ पे आराम से अपनी लाइफ फ्रीली एंजॉय करने का, आपको भी तो कुछ राइट्स मिले होने चाहिए ना, तभी कल को जाके फंडामेंटल ड्यूटीज भी आपको करनी होंगी। फंडामेंटल ड्यूटीज का कॉन्सेप्ट भी यहीं से आया कि अगर आपको स्टेट कुछ राइट दे रही है दैट मीन्स आपका कुछ हक भी बनता है टुवर्ड्स द स्टेट काम करने का, इसलिए कॉन्सेप्ट ऑफ फंडामेंटल ड्यूटीज भी आया जो हमें आगे पढ़ना है, ठीक है। फिलहाल हम fundamental rights ही देखते हैं, पहले हम इसका एवोल्यूशन देखते हैं, बेसिकली राइट्स वगैरह इन सब की बातें हुई कहाँ से। तो ये बात के लिए हम वापस चलते हैं पुराने ज़माने में। ये बात है मेडिवल यूरोप की। मेडिवल यूरोप, तो वहाँ पे क्या हुआ, एट्थ सेंचुरी में लोगों को ऐसा लगने लगा कि नहीं हमें लिबर्टी चाहिए, हमें सिविल लिबर्टी दे दो, हमें भी एंजॉयमेंट करने के लिए थोड़ी बहुत फ्रीडम जो है वाया स्टेट वो मिलनी चाहिए। एट्थ सेंचुरी में ये थॉट्स इवॉल्व हो गए, इमर्ज हो गए एंड लोग इस बारे में बातें करना शुरू हो गए, ठीक है। उसके बाद फाइनली थर्टीन सेंचुरी में, ट्वेल्थ फिफ्टीन एडी, थर्टीन सेंचुरी में उस टाइम के जो किंग थे, शायद किंग जॉन उनका नाम था, आपको नाम आपके लिए याद रखना जरूरी नहीं है। ट्वेल्व फिफ्टीन में क्या हुआ, स्टेट ने बोला ओके फाइन, हम आपको कुछ राइट्स देते हैं, और वो राइट्स के लिए सामने आया द ग्रेट चार्टर, ठीक है। चार्टर क्या होता है? चार्टर का मतलब होता है जो प्रोमिसेस स्टेट करती है to the individuals, promises made by the state to the individuals, individuals, ठीक है। उस ग्रेट चार्टर, वो ग्रेट चार्टर जो था वो फेमस हुआ एज मैग्ना कार्टा। तो वहाँ से इमर्ज हो गया आपका कॉन्सेप्ट ऑफ राइट्स कि कोई लिबर्टी, कोई राइट्स जो है आपके इंडिविजुअल को वो देना इंपॉर्टेंट है ताकि वो फ्रीली एक कंट्री में एंजॉय कर सके, फ्रीली एक कंट्री में रह सके। उसका नाम दिया उन्हें मैग्ना कार्टा। अब जो ये आपका part third of the indian constitution है which deals with fundamental rights, उसको बोला जाता है Magna Carta of indian constitution, of indian constitution, ठीक है। तो मैग्ना कार्टा किसको बोलते हैं? Part third of the indian constitution, ये भी आप याद रख लेना। अब इसमें हम मैंने आपको कहा कौन कौन से आर्टिकल आते हैं, उससे पहले ये देख लो जो राइट्स की बात हम करते हैं कि राइट्स हमें मिलने चाहिए, वो राइट्स के भी कुछ टाइप्स होते हैं। एक आपका मॉरल राइट होता है।
एंड एक आपके लीगल राइट्स होते हैं, ठीक है। मॉरल राइट होता है, this is related to your ethical feeling. जैसे ओल्ड एज के आपके पेरेंट्स का ध्यान रखना, वो आपका मॉरल राइट है, उसमें गवर्नमेंट आपको वो इम्पोज नहीं कर सकती है, वो एथिकल फीलिंग होती है, वो आपके एथिक्स से रिलेटेड होता है। जैसे ओल्ड पेरेंट्स का ध्यान रखना, वो एक मॉरल राइट है, ठीक है, वो पेरेंट्स का राइट है, आपकी ड्यूटी है। एंड लीगल राइट्स को फर्दर हम बाद में डिवाइड कर सकते हैं, या तो ये सिविल होते हैं या तो ये पॉलिटिकल होते हैं। सिविल राइट में कौन से आगे, right to life, right to freedom of speech, right to equality, ठीक है, राइट टू फैमिली, ये सारे आपके सिविल राइट्स होते हैं। एंड पॉलिटिकल राइट्स कौन से हुए आपके, राइट टू वोट, जो आपके पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन से रिलेटेड है, इन शॉर्ट पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन से जो रिलेटेड है। फिर थोड़ा बहुत राइट्स को लेके कि राइट्स होते क्या हैं। ये जो सिविल राइट्स है इनको कौन प्रोटेक्ट करता है, इनको कॉन्स्टिट्यूशन ने खुद अपने जिम्मे लिया है इनको प्रोटेक्ट करना, ठीक है, इनको प्रोटेक्ट करना, और वो इनमें से कुछ सामने आते हैं आपके जिनको बनाया गया है फंडामेंटल राइट आपके लिए। तो प्रोटेक्शन कहाँ से आती है, कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है, फंडामेंटल राइट की। तो ये सारी बेसिक बातें आपको पता होनी चाहिए fundamental rights की। fundamental rights से कुछ फीचर्स डिस्कस करते हैं, क्योंकि इसके फीचर्स से जो हमें है डायरेक्ट क्वेश्चंस बन सकते हैं। उसके बाद हम फंडामेंटल राइट्स सीधे आर्टिकल से स्टार्ट करेंगे, कौन सा आर्टिकल क्या कहता है। तो एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके पॉलिटी का, कुछ ना कुछ क्वेश्चंस यहाँ से तो जरूरी बनते ही हैं। अब जो fundamental rights हैं, जैसे मैंने आपको कहा आर्टिकल 12 से लेकर मान लो आप आर्टिकल 35 तक चलते हैं। पहला फीचर देखते हैं इसका, ये जो राइट्स हैं आपके fundamental rights, इसमें से कुछ राइट्स जो हैं वो सिर्फ सिटीजन्स के लिए एप्लीकेबल हैं और कुछ राइट्स जो हैं वो आपके सिटीजन्स के लिए भी एप्लीकेबल होते हैं, आपके फॉरेनर्स के लिए भी एप्लीकेबल हैं, या आपकी कॉरपोरेशंस या कंपनीज के लिए भी आते हैं वो fundamental rights, उनके पास भी, कंपनीज के पास भी कोई फंडामेंटल राइट होता है। तो कुछ राइट्स होंगे जो सिर्फ सिटीजन्स के लिए होंगे और उसमें से कुछ राइट्स जो होंगे वो सिटीजन्स के लिए भी, फॉरेनर्स के लिए भी एंड कॉरपोरेशंस के लिए भी अवेलेबल होंगे, ठीक है। ये जो राइट्स इनको बोला जाता है they are not absolute but qualified, not absolute, they are qualified. इसका क्या मतलब हुआ, इनमें कुछ रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस पोज होती हैं। ऐसा नहीं है कि आपके पास राइट है कुछ भी करने का, जैसे फ्रीडम ऑफ स्पीच आपको दी गई है तो आप कुछ भी बोलो, आप बाकी लोगों को चाहे बाहर नि-, जाके गालियां निकालो, ठीक है, तो ऐसा नहीं होता है। आपको राइट्स दिए गए हैं but these rights come with certain restrictions, आप पे कुछ रेस्ट्रिक्शंस भी पोज की जाएंगी।
जो मोस्ट ऑफ द राइट्स इसमें आपको मिलेंगे वो आपको अगेंस्ट स्टेट मिलेंगे, ठीक है। और इसमें से कुछ एक्सेप्शंस होंगे जो अगेंस्ट इंडिविजुअल्स, पर मोस्टली इनको बोला जाता है they are the claims of an individual against the state, ठीक है। और ये जो आपके राइट्स हैं ये जस्टिसेबल हैं। जस्टिसेबल होने का क्या मतलब हुआ, इन केस अगर आपका ये राइट जो है कोई रिस्ट्रिक्ट कर रहा है स्टेट, आपको ये राइट नहीं दिया जा रहा है, you can approach Supreme Court directly और हाई कोर्ट। अगर आप सुप्रीम कोर्ट के पास जाते हो that is your, that comes under article 32। और अगर आप हाई कोर्ट को डायरेक्टली अप्रोच करते हो क्योंकि आपके, अ, फंडामेंटल राइट के साथ कोई छेड़खानी हो रही है, कोई रिस्ट्रिक्शन इंपोज की जा रही है, तो आप डायरेक्टली हाई कोर्ट के पास जा सकते हो which comes under article 226। तो इसमें आपको काफ़ी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन, फैक्चुअल डेटा मिलने वाला है इस, अ, चैप्टर में, तो वो सारा आपको याद करना होगा। इसका देखो, मुझे ऐसे कमेंट्स मिलते हैं कि इतने सारे एक्ट पढ़ने हैं वगैरह वगैरह, मैं इसमें कुछ नहीं कर सकती हूँ। ये syllabus है, ये आपकी मर्जी थी इस एग्ज़ाम के लिए अपेयर होना, इस एग्ज़ाम को, अ, एक, एक चांस देना इस पोस्ट को, वो आपकी मर्जी थी। syllabus जो थी वो उनकी मर्जी थी जिन्होंने सेट किया है, एसएसबी वालों ने किन से सेट करवाया है। मेरा काम आपको पढ़ाना है, मैं इतना आपके लिए कर सकती हूँ। रिविजन सीरीज भी लेके आऊँगी जिसमें क्विकली हम चीज़ें रिवाइज करेंगे। पर आप बोलोगे कि मैं पढ़ूँ, syllabus जल्दी जल्दी कंप्लीट करूँ और थोड़ा थोड़ा पढ़ूँ, वैसे सिलेक्शन नहीं होगा। हाँ, आप कट ऑफ के कहीं नियर अबाउट पहुंचोगे, पर सिलेक्ट करवाने के लिए खुद को आपको सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है। There are no two ways about it. और इसमें मैं कुछ नहीं कर सकती कि आप कमेंट्स में बोलते हो कि मैम इतना पढ़ा रहे हो, जो syllabus है मुझे वो पढ़ाना है, that is my duty as a teacher कि मैं आपको सब पढ़ाऊँ। फिर आपकी ड्यूटी एज अ स्टूडेंट आप कितना उसमें से रिवाइज करो, कितना पढ़ो, देन वो आपका कॉल है, उसमें मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ। मैं बस इतना हेल्प कर सकती हूँ कि आपको रिविजन लेके आ सकती हूँ इसमें। अब ये जो राइट्स हैं ये हर टाइम एप्लीकेबल नहीं होंगे। जैसे कोई नेशनल इमरजेंसी हो गई, उस केस में कुछ राइट्स आपके सस्पेंड भी किए जाते हैं, ठीक है। ये हम जब नेशनल इमरजेंसी वगैरह कैसे सस्पेंशन में क्या राइट्स आते हैं ये हम आगे पढ़ेंगे। यहाँ पे मैं आपको भी फैक्चुअल डेटा से बर्डन नहीं करना चाहती, हम यहाँ पे यही चीज़ देखेंगे, ठीक है। तो ऐसा बोला जाता है इन जो राइट्स हैं इनको डायरेक्टली कौन डिफेंड करता है, they are defended by the Supreme Court, क्योंकि आप सुप्रीम कोर्ट के पास डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हो क्योंकि जस्टिसेबल है। आपको याद होगा प्रियम्बल में मैंने आपको कहा था प्रियम्बल नॉन जस्टिसेबल है, वो आपको याद रखना है। फंडामेंटल, अ, जो आपके डीपीएसपी हैं जो मैं आगे पढ़ना है, directive principles of state policy, वो भी नॉन जस्टिसेबल हैं, ठीक है। लेकिन जो fundamental rights हैं आपके, ये आपके जस्टिसेबल हैं, तो ये भी आपको याद रखना होगा। तो ये कुछ बेसिक फीचर्स हैं आपके जो आप याद रखोगे fundamental rights के रिलेटेड। अब हम आगे देखते हैं, हम आर्टिकल 12 से डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं।
Article 12 of the Indian constitution. अब मैंने आपको बोला जो आर्टिकल, ये मैं आपको स्टार्टिंग से बोल रही हूँ, they are the claims of, uh, they are the claims of individuals against the state. अब ये स्टेट क्या है, उसको किसने डिफाइन, उसको हम एज क्या डिफाइन करते हैं, तो जो डेफिनेशन ऑफ स्टेट है वो आपको आर्टिकल 12 में देके है। डेफिनेशन ऑफ स्टेट कि स्टेट में क्या-क्या चीजें आती हैं, वो कहाँ पे मेंशन्ड है, वो है आपके मेंशन आर्टिकल 12 में। तो वो क्या बोलता है, उस स्टेट में कौन-कौन सी चीजें आती हैं। पहला हो गया union government and state government, second is your parliament and state legislative assembly, third is your local government, fourth is your other authorities. अब ये जो अदर अथॉरिटीज है इसमें आपका जैसे रेलवेज आ गया, आपके पब्लिक सेक्टर यूनिट्स आ गए, कुछ प्राइवेट कंपनीज आ गई जहाँ पे शेयर ऑफ गवर्नमेंट थोड़ा ज्यादा होगा, वो प्राइवेट कंपनीज। तो वो अदर अथॉरिटीज आपको याद नहीं रखनी है। क्यों नहीं रखनी है? क्योंकि case to case base decide होता है और इसमें हम एडिशन करते रहते हैं, ठीक है। तो इस आर्टिकल के लिए आपके लिए क्या याद रखना जरूरी हो गया, डेफिनेशन ऑफ स्टेट किसमें मेंशन्ड है, पहली बात आर्टिकल 12 में, और ये तीन आप याद रख लो। अदर अथॉरिटीज जो है वो case to case basis decide होता है और इसमें हम एडिशन जो है वो करते जाते हैं। तो ये आपका आर्टिकल 12 कहता है। हम ज्यादा ये बहुत डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, आप टेंशन नहीं लो। आर्टिकल 12 टू, आप सोचोगे 12 से लेकर, अ, 35, that means article आपको 23 आर्टिकल सारे ये याद करने हैं। हमें थोड़ा-थोड़ा पढ़ेंगे इन्फॉर्मेशन सब आर्टिकल्स की। आर्टिकल 13 क्या कहता है आपको? आर्टिकल 13 कहता है कि देखो अब आपको fundamental rights मिल गए, ठीक है। अब अगर स्टेट कल को ऐसा कोई लॉ लेके आती है जो अगेंस्ट जाता है आपके फंडामेंटल राइट के, fine, for example right to life आता है अंडर आर्टिकल 21, वो आपका फंडामेंटल राइट है। कल को पार्लियामेंट या आपका स्टेट गवर्नमेंट ऐसा कोई लॉ लाता है जिससे आपके राइट टू लाइफ पे खतरा हो सकता है, आपकी जिंदगी पे खतरा हो सकता है, तो that means वो लॉ क्या कर रहा है, वो आपके फंडामेंटल राइट को हिंडर कर रहा है, रेस्ट्रिक्ट कर रहा है। तो ऐसे केसेस में बोला जाता है कि whenever a fundamental right is violated by a law, कोई अगर लॉ लेके आए और वो लॉ वायलेट करे, that means आपके रिस्ट्रिक्ट करे या कुछ गलत, अ, ये करे, इम्पोज करे या खत्म करे आपके फंडामेंटल राइट को, तो that law can be struck down, can be, मतलब वो लॉ खत्म हो सकता है अगर वो लॉ आपके फंडामेंटल राइट के साथ छेड़खानी करे। अब वो कौन खत्म करेगा, वो किसका काम है देखना, वो काम है देखना सुप्रीम कोर्ट का। That means supreme court क्या करेगी, सुप्रीम कोर्ट करेगी जुडिशियल रिव्यू बोलते हैं उसको।
वो देखेगी अच्छा पार्लियामेंट ने ये लॉ लेके आए हो, ठीक है ठीक है, लेकिन ये लॉ तो लोगों के फंडामेंटल राइट को रिस्ट्रिक्ट, प्रोहिबिट कर रहा है, वॉयलेट कर रहा है, दैट मीन्स ये लॉ यहाँ पे आप अप्लाई नहीं करोगे, इस लॉ को हम स्ट्रक डाउन करते हैं इसी बेसिस पे कि ये आपके फंडामेंटल राइट को वॉयलेट करेगा। तो वो चीज़ कहाँ डिस्कस हुई है? आर्टिकल 13 में। तो अगर क्वेश्चन ऐसे आता है डॉक्ट्रिन ऑफ जुडिशियल रिव्यू कहाँ पे आया है, वो doctrine of judicial review article 13 में आया है, क्योंकि लॉ को स्ट्रक डाउन करना है, ठीक है। तो ये बात कहीं तो किसी प्लेटफॉर्म पे, किसी इंस्टीट्यूशन में ये बात उठनी चाहिए ना, कोई तो होगा जो ओवरलुक करेगा लॉज को कि क्या कोई लॉ जो लेके आए हैं वो फंडामेंटल राइट के साथ कोई छेड़खानी तो नहीं कर रहा। वो कौन सा इंस्टीट्यूशन है जो ये ओवरलुक करेगा कि फंडामेंटल राइट जो है वो लोग आराम से एंजॉय कर पा रहे हैं कि नहीं, वो आपका है सुप्रीम कोर्ट। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट को बोला जाता है it is a guarantor of the fundamental right, fundamental right, ठीक है। तो doctrine of judicial review article 13 के साथ हो गया। अगर कोई भी लॉ जो है वो वॉयलेट करेगा आपके फंडामेंटल राइट को, कैन बी स्ट्रक डाउन। अब ऐसा बोला गया था कि ये सिर्फ लॉज के लिए यूज होता है। तो हमने और एक चीज पढ़ी थी स्टार्टिंग में, हम मैंने आपको बोला था एक चीज के बारे में जिसको बोला जाता है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। दैट मीन्स जो कॉन्स्टिट्यूशन है हमारा उसको एक लिविंग डॉक्यूमेंट बोलते हैं। उसको लिविंग डॉक्यूमेंट क्यों बोलते हैं? क्योंकि ऐसा नहीं है वो एक बार ही बनाया और वो सेट हो गया, पत्थर की लकीर हो गई। कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी ऐसी अगर चीज हुई जिसको कल को चेंज करना पड़े, जैसे हम स्पेशलाइजेशन में भी क्या पढ़ते हैं कि आपका जो जैसे पॉक्सो एक्ट आया था आपके चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन के रिलेटेड, वो आया अमेंडमेंट 2012 से, ठीक है। तो ऐसी सारी चीजें, दैट मीन्स आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये ever evolving and living document है, इसमें आप अमेंडमेंट्स लाते रहते हो एज पर योर सोसाइटी। पहले फॉर एग्जांपल होमोसेक्सुअलिटी जो थी वो पहले क्रिमिनल एक्ट था, बाद में उसको डिक्रिमिनलाइज किया गया। तो ये सारी चीजें जो होती हैं, चेंजेस आपकी सोसाइटी में आती रहती हैं। तो अब यहाँ कहने का क्या मकसद था इसका, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बस मैं आपको बता रही थी होता क्या है। अब बोला गया अच्छा ठीक है, आप जो जुडिशियल रिव्यू बोल रहे हो वो आपने लेके आए हो लॉज के लिए कि लॉ अगर वायलेट करेगा फंडामेंटल राइट को तो उसको स्ट्रक डाउन किया जाएगा। दैट मीन्स ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के लिए अप्लाई नहीं होता है। पहले ये बात बोली गई, तो आप सिर्फ लॉ की बात कर रहे हो, आप कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की बात नहीं कर रहे हो। लेकिन इसके बाद क्या आया, हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट केस आया जिसका नाम था केशव नंदा भारती केस। ये हमने प्रियम्बल के केस में भी पढ़ा है, जिसने basic structure of the constitution की बात की और ये बोला कि प्रियम्बल जो है that is a part of your constitution. Kesavananda Bharati case, KBC short में याद रख सकते हो उसको। केबीसी में बोला गया कि नहीं, जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है वो भी आएगा अंडर जुडिशियल रिव्यू।
दैट मीन्स अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ऐसा आता है जो कल को वायलेट करेगा आपके फंडामेंटल राइट को, जुडिशरी आपका सुप्रीम कोर्ट उसको भी स्ट्रक डाउन कर सकता है। ठीक है, ये आया आपका आर्टिकल 13। इसको हम इतना ही इतना ही पढ़ेंगे, ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाएंगे क्योंकि आई थिंक आपके लिए इतना काफ़ी है जानना, इतनी बेसिक चीज़ें। फिर हमारा स्टार्ट होता है राइट टू इक्वालिटी आर्टिकल 14 से। ये बात करता है राइट टू इक्वालिटी की। तो राइट टू इक्वालिटी आपके किस किस आर्टिकल में डिस्कस्ड है? आर्टिकल 14 टू आर्टिकल 18। पहले हम ये चार आर्टिकल्स देखेंगे। तो आर्टिकल 14 क्या कहता है? हमें हक है इक्वल होने का in the eyes of law, कि कानून के सामने, लॉ के सामने हम सारे बराबर हैं। ठीक है, तो वो आपको डिस्कस हुआ है आर्टिकल 14 में। अब यहाँ पे आपको दो चीजें याद रखनी है, राइट टू इक्वालिटी में दो चीजें आती हैं। एक है आपका इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, एक है आपका equality before law. Equality before law law है, ये कॉन्सेप्ट हमने लिया है रूल ऑफ लॉ से। इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ में आपको पहले याद रखना है कि ये जो कॉन्सेप्ट है ये अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन का है and this is your British equality before law. Equal protection of law क्या कहता है? ये पॉजिटिव है एंड दिस इज नेगेटिव। अगर आप रेगुलर वॉचर हो मेरे चैनल के एंड आपने मेरे स्पेशलाइजेशन के लेक्चर्स भी देखे इन पॉलिटी के पहले, मैंने बार बार बताया नेगेटिव एंड पॉजिटिव क्या होता है। पॉजिटिव होता है जहां पे स्टेट का एक्शन होगा, state action is present, and negative होता है जहां पे state action is absent, state action is absent. That mean state ऐसा कुछ नहीं करेगी जो रेफ्रेन करेगा उसको लोगों को इक्वली ट्रीट करने से। और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ में क्या है कि स्टेट ऐसा कुछ लेके आएगी जिससे इक्वल प्रोटेक्शन सबको मिले, क्योंकि हमें पता है सोसाइटी में देखो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ में रिजर्वेशन वाली बात आएगी, <clears throat> आपको सबको इक्वली प्रोटेक्ट करना है। अगर हम इंडियन केस में इसको देखें, क्या अंबानीज को और जो सड़क पे चलते हुए बिल्कुल होमलेस लोग हैं उनकी प्रोटेक्शन लेवल सेम होगी? नहीं। क्या यहाँ पे जो S Cs, S Ts, O Bs हैं उनकी प्रोटेक्शन लेवल सेम होगी अंबानीज के कंपैरिजन में? नहीं। क्यों नहीं होगी? क्योंकि वो अंबानी है, वो उनको कितनी जरूरत है प्रोटेक्शन की, उनके पास ऑलरेडी बहुत कुछ, बहुत रिसोर्सेज हैं। ठीक है, तो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ जब मैं पॉजिटिव बोलती हूँ दैट मीन स्टेट ऐसी पॉलिसीज लेके आएगा जो अनइक्वल्स को भी प्रोटेक्ट करे। तो स्टेट क्या लेके आता है इसी केस में? रिजर्वेशन।
ठीक है, तो इसमें आपको एक्शन ऑफ स्टेट देखने को मिलेगा। एक्शन ऑफ स्टेट इसमें प्रेजेंट है। स्टेट कुछ ऐसा करती है to bring the less privilege जो होते हैं, जैसे आपके गरीब तबका, होमलेस पीपल जो होते हैं, जो लेस प्रिविलेज होते हैं ऑन पार विद सोसाइटी, कि वो इक्वालिटी लेके आते हैं उनमें, वो इक्वल लेके इक्वल बनाना चाहते हैं उनको सोसाइटी के साथ। ये कॉन्सेप्ट है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ का। इक्वालिटी बिफोर लॉ जो है ये एक नेगेटिव कॉन्सेप्ट है, दैट मीन स्टेट इसमें कोई एक्ट नहीं करेगी, और ये हमने लिया था ब्रिटिश से। इसका क्या मतलब होता है, मैंने आपको कहा इसमें रूल ऑफ लॉ याद रखना। रूल ऑफ लॉ के क्या प्रोविजंस हैं कि पहली बात कि कोई जो इंसान है, no person is above law, कानून से ऊपर कुछ भी नहीं है। सेकंड पॉइंट क्या कहता है, पहला हो गया कोई लॉ के ऊपर नहीं है। सेकंड पॉइंट सेज कि there is no privilege section, कोई प्रिविलेज सेक्शन नहीं है। जैसे पहले क्या होता था, आपके ब्राह्मण्स, क्षत्रियाज, हमने पढ़ा है ये किसमें, स्पेशलाइजेशन में मैंने बार बार ये चीज बताई है। ब्राह्मण, क्षत्रियाज, वैश्याज से अकॉर्डिंगली आपकी सोसाइटी जो थी इन लेयर्स में डिवाइडेड थी, एंड जो मैटर ऑफ प्रिविलेज था वो हर लेयर का अलग था। ब्राह्मण्स अलग प्रिविलेज सेक्शन थे, क्षत्रिय अपने हिसाब से प्रिविलेज थे, ठीक है। लेकिन रूल ऑफ लॉ कहता है चाहे आप ब्राह्मण्स हो या क्षत्रिय हो, आपको इक्वली ट्रीट किया जाएगा in the eyes of law, आप कोई खास नहीं हो। Second is equal subjection of law. पहले क्या होता था, जैसे किंग्स हैं, अगर उनके कुछ गलती हो जाए उनसे या उनके बच्चों से या ब्राह्मण से, तो उनको लेस पनिशमेंट मिलती थी। अगर जो लोअर क्लास है, शूद्रास वगैरह, उनसे कोई गलती हो जाए तो उनका पनिशमेंट की इंटेंसिटी काफी हाई होती थी। तो अब ऐसा नहीं होगा, इक्वल सब्जुगेशन ऑफ लॉ होगी। तो ये तीन पॉइंट्स आपके कहते हैं कि आपको क्या होगी, इक्वालिटी बिफोर लॉ। अब मैंने कहा जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है उसमें थोड़ी बातें और देख लो। ये जो कॉन्सेप्ट है equality before law, E B L, equality before law, ये एक्चुअली एक वाइडर कॉन्सेप्ट से लिया गया है जिसका नाम है रूल ऑफ लॉ। और जो रूल ऑफ लॉ था ये प्रपाउंड किया था वी ए वी डाइसी ने, ए वी डाइसी, ठीक है। ये रूल ऑफ लॉ क्या कहता है, ये कहता है पहली बात इसमें तीन पॉइंट्स आप देख लो। पहला कि absence of arbitrary power, absence of arbitrary power, that means आपको आर्बिट्रेरीली पनिश नहीं किया जाएगा, आपको तब तक पनिशमेंट नहीं मिलेगी जब तक आपसे कोई लॉ ना टूटा हो, जब तक आप लॉ के अगेंस्ट ना गए हो तब तक आपको पनिशमेंट नहीं मिलेगी, मतलब आर्बिट्रेरीली आपको पनिशमेंट नहीं मिलेगी, ठीक है। Second is equality before law, that is equal subjugation of या इक्वल सब्जेक्शन ऑफ लॉ, जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया, ठीक है। Third one is primacy of the rights of individual. That mean जो राइट ऑफ इंडिविजुअल है उसको इंपॉर्टेंस दी जाएगी, और वो राइट ऑफ इंडिविजुअल्स कहाँ से डिराइव होते हैं? आपके कॉन्स्टिट्यूशन से। ठीक है, तो प्रिमेसी किसके, किसको है स्टेट में? प्रिमेसी राइट्स ऑफ इंडिविजुअल्स को है। ठीक है, जो वो वाले राइट्स जो कहाँ से डिराइव हुए हैं, आपके रिजल्ट है किसका? आपके कॉन्स्टिट्यूशन से वो राइट्स आपको मिले हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब होता है जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो रिजल्ट होता है राइट ऑफ इंडिविजुअल्स का। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन सोर्स नहीं है आपके राइट्स ऑफ इंडिविजुअल्स। कॉन्स्टिट्यूशन को बोला जाता है it is a result of your rights of individuals. मतलब ये बना ही है कॉन्स्टिट्यूशन क्यों? आपके कुछ राइट्स देने के लिए। ठीक है, तो primacy of the rights of individuals, absence of arbitrary power and equal subjection of law, वो आपका रूल ऑफ लॉ है, वहाँ से हम डिराइव करते हैं हमारा equality before law. Rule of law किसका कॉन्सेप्ट है? आपके एवी डाइसी का। ठीक, तो ये हमारा आर्टिकल 14 यहाँ तक होता है। आई गेस हम यहीं पे स्टॉप करते हैं क्योंकि आपके लिए फैक्चुअल काफी ज्यादा हो जाएगा। वैसे आप बोलते रहते हो इतने एक्ट्स हम कैसे याद करें, तो will quickly go through this, एक रिविजन कर लेते हैं। तो हमने ज्यादा नहीं पढ़ा है, एटलीस्ट इतना इतना करके तो आपको याद रखना ही है। तीन आर्टिकल्स आपको याद रखने हैं और थोड़ा बहुत इसका आपको इंट्रोडक्शन याद रखना है। fundamental rights है, मैंने आपको बोला ये क्या है fundamental rights, ये क्लेम होते हैं of an individual against the state, कि स्टेट के अगेंस्ट होते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको इंडिविजुअल के अगेंस्ट कुछ एंजॉय करने के लिए मिलेगा। ठीक है, ये चीज आपको इसमें याद रखनी है। प्लस आपको इसमें क्या याद रखना है, क्लेम्स ऑफ राइट्स स्टेट, ये आपको याद रखना है, पहला पॉइंट हो गया। सेकंड, हमारे पास 12 टू 35 जो है fundamental rights हैं, 33 टू 35 जो है फिर आगे 33rd, 34, 35 वो भी डील करते हैं fundamental rights के साथ ही। लेकिन जो एक्सक्लूसिव राइट्स आपको मिलते हैं वो 12 टू 32 आर्टिकल में डिस्कस्ड है। ये आता है part third of the indian constitution में, जिसको बोला जाता है मैग्ना कार्टा। मैग्ना कार्टा क्यों बोला जाता है वो भी मैंने आपको कहा। मिडिवल यूरोप में भी आपको मैं लेके चली गई, एट्थ सेंचुरी में लोगों ने बोला हमें क्या करो, हमें सिविल लिबर्टी दे दो। फिर 1215 एडी में उनकी नींद खुली वहाँ के किंग्स की, तो जो किंग जॉन थे उन्होंने कहा चलो ठीक है इतना शोर नहीं मचाओ, तुम्हें दे देते हैं कुछ राइट्स। वो राइट्स मेंशन किए गए ग्रेट चार्टर में। चार्टर हम किसको बोलते हैं? प्रोमिसेस जो स्टेट करती है इंडिविजुअल्स के साथ, उसको एक चार्टर के थ्रू प्रेजेंट किया जाता है। ठीक, इस चार्टर का क्या नाम था? मैग्ना कार्टा। तो आप बोल सकते हो मैग्ना कार्टा से ही जो है एवोल्यूशन ऑफ जो आपके fundamental rights है, बेसिकली कहाँ ले जाते हैं हमें, मैग्ना कार्टा की तरफ। फिर part third of the Magna Carta, जो पार्ट थर्ड है आपके indian constitution का, वो डील करता है fundamental rights के साथ, और उसको क्या बोला जाता है, Magna Carta of the indian constitution. अब देखो जो fundamental rights है ना, इसमें और एक चीज आप याद रखो, इसका जो एवोल्यूशन इंडियन सोसाइटी में हुआ वो थोड़ा बहुत हमारे इंडिपेंडेंस टाइम से रिलेटेड है, पर मैंने यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया क्योंकि हम हिस्ट्री में पढ़ने वाले हैं, तो उसमें आपको थोड़ा बहुत कुछ रेजोल्यूशन वगैरह देखना होगा, वो आपके लिए यहाँ पे अननेसेसरी ओवरलोड हो जाएगा इन्फॉर्मेशन का, वो हम हिस्ट्री में ही डिस्कस करेंगे जब मैं आपको फ्रीडम स्ट्रगल वाला पार्ट पढ़ाऊंगी। तो राइट्स एंड मैंने आपको कहा मॉरल राइट्स होते हैं, लीगल राइट्स होते हैं। मॉरल आपके एथिकल फीलिंग वाले, जैसे ओल्ड पेरेंट्स का ख्याल रखना। लीगल राइट्स हो गए आपके civil and political. Civil rights जो है आपको कॉन्स्टिट्यूशन को प्रोटेक्ट करती है और वही आपके सामने बनते हैं आपके fundamental rights.
इसके फीचर्स फिर हमने देखे, सिटीजन्स के लिए होते हैं कुछ और बाकी जो होते हैं वो सिटीजन्स, फॉरेनर्स और कॉर्पोरेशन या कंपनीज को भी दिए जाते हैं। ये एब्सोल्यूट नहीं है, क्वालिफाइड है, that means in पे रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस इंपोज की जाती हैं, ठीक है। ये किसके अगेंस्ट होते हैं? अगेंस्ट स्टेट। उसमें मैंने आपको शाहरुख खान के मन्नत की वो एग्जाम्पल भी बताई। ये जस्टिसेबल है, that means अगर इनको कोई वायलेट कर रहा है तो आप सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हो जो गिवन है अंडर आर्टिकल 32, या आप हाई कोर्ट को अप्रोच कर सकते हो जो गिवन है अंडर आर्टिकल 226। जो राइट्स हैं ये हर टाइम आपको नहीं मिलते हैं, किन्हीं केसेस में इनको सस्पेंड भी किया जाता है, जैसे नेशनल इमरजेंसी हो तो हो सकता है आपका जो राइट टू लाइफ वगैरह है उसके कुछ पार्ट्स आपके सस्पेंड हो जाएं, वो भी हमें आगे डिटेल में देखना है। तो जो सुप्रीम कोर्ट है इसको बोला जाता है डिफेंडर या गारंटर ऑफ fundamental rights, क्योंकि आप डायरेक्टली इनको अप्रोच कर सकते हो सुप्रीम कोर्ट को अंडर आर्टिकल 32, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं fundamental rights. तो आर्टिकल 12, उसमें स्टेट जो हमने कहा claims of right against the state, तो स्टेट होता क्या है उसकी डेफिनेशन आर्टिकल 12 में है। तो उसमें ये सारी चीज़ें आपको लिस्ट अदर अथॉरिटीज़ के अंडर याद नहीं रखनी है क्योंकि केस टू केस बेसिस पे डिसाइड होता है। आर्टिकल 13 क्या कहता है कि कोई भी लॉ अगर वायलेट करेगा आपके फंडामेंटल राइट को, that law can be struck down, और वो कौन करेगा, वो जुडिशरी करेगा। इसको हम क्या बोलते हैं, नाम टेक्निकल टर्म है इसके लिए जुडिशियल रिव्यू। सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा, जुडिशियल रिव्यू करेगा लॉ का, फिर देखेगा वो आपके फंडामेंटल राइट को कहीं कोई नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा, ठीक है। तो डॉक्ट्रिन ऑफ जुडिशियल रिव्यू हमारे पास किस आर्टिकल के अंडर आता है, आर्टिकल 13, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो पहले बोला जाता था ठीक है अगर लॉ प्रोहिबिट करता है तो उसको स्ट्रक डाउन कर सकते हैं, लेकिन अमेंडमेंट को नहीं कर सकते। बाद में केशवानंदा भारती केस में कहा नहीं जी ऐसा कुछ नहीं है, अगर अमेंडमेंट को भी कोई गड़बड़ करेगा, अमेंडमेंट किसी फंडामेंटल राइट के साथ, वो भी आता है अंडर जुडिशियल रिव्यू, आप उसको भी स्ट्रक डाउन कर सकते हो, ठीक। फिर आगे आर्टिकल 14, ये स्टार्ट होता है यहाँ से हमारा right to equality. Article 14 to 18 में हमें डिस्कस करना है इक्वालिटी के रिगार्डिंग राइट्स। तो आर्टिकल 14 के अंडर आपकी दो चीजें आती हैं, equal protection of law and equality before law. Equal protection of law है हमने लिया है अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से, एंड इक्वालिटी बिफोर लॉ आपके ब्रिटिश से। तो जो ये है इक्वालिटी, इक्वल प्रोटेक्शन, ये पॉजिटिव है। पॉजिटिव का मतलब स्टेट एक्शन यहाँ पे प्रेजेंट होगा। जो रिजर्वेशन हमारी है तो वो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन भी उसको बोला जाता है, तो वो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ के अंडर आएगा, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं, जो लॉ है वो हेल्प करता है लेस प्रिविलेज को बन-, बनाने के लिए, उनको अनपार विद सोसाइटी, उनको सोसाइटी के इक्वल बनाने के लिए हेल्प करते हैं। तो वो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ में आता है। वो जो इक्वल प्रोटेक्शन है वो अनइक्वल्स को भी मिलती है। फॉर एग्जाम्पल अंबानी को उतनी प्रोटेक्शन की जरूरत नहीं है जितनी एक एस सी एस टी के बंदे को है। इसीलिए एस सी एस टी के बंदे को सोसाइटी में अच्छी काबिल जिंदगी जीने के लिए कुछ काइंड ऑफ प्रोटेक्शन लॉ जो है वो एक्स्ट्रा दे सकती है। और equality before of law negative concept है, that mean state इसमें इंटरवीन नहीं करेगी, स्टेट का एक्शन इसमें एब्सेंट होगा। इसमें आता है no person is above law, कोई प्रिविलेज क्लास नहीं है, equal subject of law, that means equal subjugation of law होगी। लेस पनिशमेंट ऐसा नहीं है अगर आप किंग हो, ठीक है, आप रॉयल फैमिली से हो तो आपको लेस पनिशमेंट मिलेगी। जैसे सैफ अली खान एक रॉयल खानदान का, अगर वो कुछ करेगा इसका मतलब ये नहीं है उसको लेस पनिशमेंट मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं होता है।
तो जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है वो हमने एक वाइडर कॉन्सेप्ट से लिया है, रूल ऑफ लॉ, जो किसने प्रपाउंड किया था, ए वी डाइसी ने, ठीक है। इसमें आता है एब्सेंस ऑफ आर्बिट्रेरी पावर, तब तक आपको पनिश नहीं किया जाएगा जब तक आपने कोई लॉ जो है उसके साथ कोई छेड़खानी नहीं, नहीं की हो। ऐसा नहीं है कि आप किसी हाई कास्ट के बंदे के साथ बैठ के खाना खाओ तो आपको उस बात की पनिशमेंट मिले, आपने कोई लॉ उसमें कोई जो है वो, अ, उसके साथ कोई प्रॉब्लम नहीं की है, ठीक है, वो कुछ ऐसा मैनिफेस्ट नहीं करता है। इक्वल सब्जुगेशन ऑफ लॉ मैंने आपको बताया, primacy of the right of individuals है, तो इंडिविजुअल्स के राइट है उनको इंपॉर्टेंस दी जाती है, और वो राइट्स किसका रिजल्ट है और जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो किसका रिजल्ट है, वो आपके राइट्स ऑफ इंडिविजुअल्स का ही है। दैट मीन्स ऐसा नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन है तो सोर्स बना रहा इंडिविजुअल्स का, कॉन्स्टिट्यूशन बना ही इसलिए कि इंडिविजुअल को राइट्स देने हैं, उसका रिजल्ट था, कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स ऑफ इंडिविजुअल का रिजल्ट था, ठीक है। तो ये सारी कुछ बेसिक चीजें जो हमने, मैंने आपको रिविजन भी इन चीजों का कराया। अब ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन तीन ही आर्टिकल्स फिलहाल हमने पढ़े, ट्वेल्व, थर्टीन एंड फोर्टीन। ट्वेल्व हो गया आपके स्टेट के रिलेटेड, ठीक है। थर्टीन हो गया आपके कोई भी लॉ अगर ये करेगा वायलेट, अ, फंडामेंटल राइट को, तो इसमें आपका जुडिशियल रिव्यू वाला कॉन्सेप्ट आ गया। एंड फोर्टीन में आपका राइट टू इक्वालिटी आ गया, जिसमें दो चीजें आ गई, equal protection of law and equality before law, ठीक है। ये चीजें आप याद रखना, बस हमने इतना ही पढ़ा है आज का क्रक्स जो है बार बार मैंने आपको रिवाइज करवाया, तो हो सकता है अब आपको क्लियर हो गए हो ये आर्टिकल्स वगैरह। नेक्स्ट में हम फिफ्टीन टू एटीन, अ, डिस्कस करेंगे और आगे भी देखेंगे कितना कर पाएंगे, कीपिंग द लेक्चर, अ, शॉर्ट, क्योंकि ये थोड़ा फैक्चुअल ज़्यादा है ताकि आप ओवरबर्डन आपको ना हो जाए। तो टिल द टाइम आप लोग next video, bye bye, take care, have a great day.